नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजन तिवारी और आप देख रहे हैं jyotish mantraa। देखिए, जुलाई का मंथ शुरू हो गया है और इस समय सभी स्कूल्स में पी टी वन एग्ज़ाम, मतलब जो फर्स्ट पीरियडिक टेस्ट होता है, वो शुरू होने वाले हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि बच्चे स्कूल में नहीं आ रहे हैं, इस वजह से सभी स्कूल्स में जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन लिए जा रहे हैं। ठीक है, तो ऑनलाइन एग्ज़ाम के लिए आपको ऑनलाइन पेपर बनाना पड़ेगा और उस पेपर को बच्चों तक पहुंचाना पड़ेगा। ठीक है, तो आज मैं आपको ये बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप अपना question paper, जो एग्ज़ाम के लिए आपने question paper बनाए हैं, वो microsoft form के ऊपर किस प्रकार से upload करोगे, और वो भी बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही कम समय में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए इसके लिए चलते हैं हम हमारे कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले आप गूगल ओपन करके और यहाँ पर डालिए microsoft form। देखिए आ गया सबसे ऊपर microsoft form। अब इस पर मैं क्लिक करता हूं। जैसे मैं क्लिक करता हूं तो जो फर्स्ट ऑप्शन है Microsoft form easily create survey, इसको आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का डिस्प्ले आएगा आपके सामने, जिस पे लिखा है साइन इन, इसको आप क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपको अपनी आईडी डालना है। आईडी कौन सी? माइक्रोसॉफ्ट टीम ऐप जो आप चलाते हैं उसकी आपके पास आईडी है वो डालिए, या फिर microsoft form के ऊपर अगर आपका कोई अकाउंट बना है तो आप वो भी डाल सकते हैं। ठीक है, मैंने यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट टीम ऐप की जो मेरी आईडी है वो मैंने डाल दी है। नेक्स्ट करता हूँ मैं। अब आपको वो इंटर पासवर्ड बोल रहे हैं, मैं इंटर पासवर्ड करता हूँ और साइन इन पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे आया स्टे साइन इन यस, तो इसको यस कर दीजिए। इस तरीके से आप microsoft form के ऊपर पहुंच चुके हैं। यहाँ पे बहुत सारे फॉर्म मैंने पहले से बना रखे, मैंने बहुत सारे पेपर मैंने पहले से बना रखे हैं। मैं आपको आज नया पेपर बना के बताता हूँ कि किस प्रकार से आप इस पेपर को क्रिएट करोगे। तो सबसे पहले देखिए ऊपर की तरफ ये न्यू क्यूज़ लिखा है, उस न्यू क्यूज़ को आप क्लिक करेंगे। यहाँ देखिए ये न्यू क्यूज़ आ गए हैं। अब यहाँ पे सबसे ऊपर लिखा है अनटाइटल्ड क्विज, तो यहाँ पे इसका टाइटल डालना आपको, यानी आपका पी टी वन एग्जाम में क्या है, जो कुछ भी है वो यहाँ पे आपको डाल देना है। जैसे मैं डालता हूँ। इसके बाद देखिए यहाँ पे आ रहा है इंटर डिस्क्रिप्शन, या डिस्क्रिप्शन में आप चाहें तो यहाँ पे जो जनरल इंस्ट्रक्शन होती है पेपर की वो डाल सकते हैं। देखिए मैं जनरल इंस्ट्रक्शन डालता हूँ। यहाँ पे मैंने जनरल इंस्ट्रक्शन भी डाल दी। अब ध्यान रखिए ये जो सब मैंने डाला है ये ऑलरेडी मैंने एक जगह लिख रखा है, यानी पेपर मैंने पहले वर्ड में बना रखा है, वहीं से मैं कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ ताकि यहाँ पर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो, ज़्यादा देर ना लगे। तो पहले वैसे भी आपने पूरा पेपर कहीं ना कहीं बना ही लिया होगा वर्ड के ऊपर, वहीं से आप यहाँ पर जाके पेस्ट कर दीजिए। ठीक है, अब आता है न्यू, अब यहाँ पे आता है एड न्यू। एड न्यू को आप क्लिक करेंगे और सबसे लास्ट में देखेंगे यहाँ पे जाएंगे तो इस पर आपको मिलेगा सेक्शन, इस सेक्शन को क्लिक करिए। अब सेक्शन में आप क्या करना चाहते हैं, तो हम क्या करते हैं पहले बच्चे की डिटेल ले लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम लिखते हैं स्टूडेंट डिटेल। ये हमने स्टूडेंट डिटेल लिख दिया है।
अब मैं जाता हूँ यहाँ पे एड न्यू के ऊपर। एड न्यू पे गया, अब मुझे क्या-क्या बच्चे की जानकारी चाहिए वो यहाँ पे जाऊँगा मैं इसके लिए। अब ये जो सेकंड नंबर पे टेक्स्ट लिखा है उस टेक्स्ट को आपको क्लिक को मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे आ रहा है क्वेश्चन। अब आप क्वेश्चन डाल सकते हो कि आप बच्चे से क्या पहले लेना चाहते हैं। तो हम सबसे पहले नेम ऑफ the student लिख देते हैं। ये नेम ऑफ the student लिख दिया। यहाँ ये जो इंटर योर आंसर है यहाँ पर बच्चा अपना जो नाम है वो डाल देगा। इसके बाद ये पॉइंट्स है, पॉइंट्स को आप कुछ भी नहीं करना है। इसके बाद ये रिक्वायर्ड जो लिखा है इस ये रिक्वायर्ड को आपको क्लिक करना है ताकि बच्चे को ये आंसर जरूर देना, मतलब अपना नाम जरूर लिखना है, इस कारण से हम रिक्वायर्ड बोलते हैं। ठीक है, अब ये हमारा फर्स्ट हो गया, हमने बच्चे का नाम पूछ लिया। अब हम एड न्यू पे फिर से जाएंगे और फिर से टेक्स्ट को क्लिक करेंगे और अब हम डालते हैं यहाँ पे क्लास। ये हमने क्लास डाल दिया, इसको भी हम रिक्वायर्ड रखेंगे क्योंकि क्लास भी हमें जानना जरूरी है। ठीक है, पॉइंट्स के ऊपर हम कुछ नहीं डालेंगे। इसके बाद फिर से एड न्यू पे जाएंगे, फिर हम टेक्स्ट को क्लिक करेंगे और यहाँ पे डाल देते हैं अब सेक्शन। नीचे बच्चा उसका आंसर दे देगा। यहाँ पर भी हमें पॉइंट्स को नहीं छेड़ना है और इसको भी रिक्वायर्ड रखना है। इतना हमें फर्स्ट सेक्शन में ये सब कंप्लीट करना है। ना, बच्चे का नाम भी आ गया, उसका क्लास और सेक्शन दोनों आ गए। अब हम एड न्यू पे जाते हैं, यहाँ से हम फिर से एक नया सेक्शन बनाते हैं ताकि हम यहाँ से हमारा question paper चालू कर सकें। तो फिर से हम सेक्शन पे जाएंगे, ये सेक्शन को क्लिक करेंगे। अब सेक्शन का क्या नाम रखना चाहते हो, तो हम रख देते हैं यहाँ पे चूज़ the correct answer. ये मैंने चूज़ the correct answer लिखा क्योंकि मुझे इस question paper में पहले टेन question choose the correct का लेना आपके हो सकता है कि फिल इन the blanks हो सकता है, वन वर्ड हो सकता है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। चूज the correct का मैंने ले लिया। अब यहाँ पे मैं एड न्यू पे जाऊँ जाता हूँ और अब मैं चॉइस, जो फर्स्ट नंबर है चॉइस, उसको मैं क्लिक करता हूँ। मैंने चॉइस को क्लिक किया, यहाँ पे क्वेश्चन आएगा और यहाँ पे उसके ऑप्शंस आएंगे। तो मेरे को चार ऑप्शन देना है मान लीजिए, तो यहाँ पे अभी टू ऑप्शन है ओनली, तो मैं उसको फोर बना लेता हूँ। कैसे बनाऊंगा, पहले तो ये जो ऑप्शन वन लिखा है उसको मैं ए कर देता हूँ, ऑप्शन जो टू लिखा है उसको मैं बी कर देता हूँ, फिर लिखा है यहाँ पे एड ऑप्शन, क्योंकि मेरे पास यहाँ दो ही दिए थे, मुझे फोर चाहिए, तो एड ऑप्शन पे जाऊँगा और अब यहाँ पे मैं सी कर देता हूँ, फिर से एड ऑप्शन पे जाके मैं यहाँ पे डी कर देता हूँ। अब मेरे पास फोर ऑप्शन हो गए। हो सकता है आप थ्री ऑप्शन लिखते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है। ये फोर ऑप्शन हो गए। इसके बाद यहाँ पे आएगा क्वेश्चन, ठीक है। लेकिन इसके बाद आप यहाँ पॉइंट्स की जगह लिख देंगे वन, क्योंकि आप हर क्वेश्चन वन मार्क्स का देंगे, इसलिए पॉइंट्स के प्लेस पे क्या लिखेंगे वन। लेकिन इधर ध्यान रखिए कि यहाँ पे रिक्वायर्ड को आपको क्लिक नहीं करना है, क्योंकि अगर मान लीजिए इस बच्चे को पहला क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो वो आगे जा ही नहीं पाएगा, अगला क्वेश्चन उसको दिखेगा ही नहीं, इसलिए आप यहाँ से कोई भी क्वेश्चन को रिक्वायर्ड नहीं करोगे, ठीक है। ये इस तरह से आपने फर्स्ट क्वेश्चन बना लिया, लेकिन आपको तो ऐसे टेन क्वेश्चन चाहिए, हर बार आप इतनी मेहनत करोगे, ऐसा इतनी मेहनत हर बार नहीं करना है। आप क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे और ये जो कॉपी लिखा है कॉपी क्वेश्चन, इसको आप कॉपी कर लेंगे जितनी बार आप चाहिए। आपको टेन क्वेश्चन चाहिए चूज the correct के, तो आप टेन टाइम इसको कॉपी कर लीजिए। मैं कर लेता हूँ one two two three four five six seven eight nine ten, ये मैंने टेन क्वेश्चन कॉपी कर लिए। अब मुझे बार बार ये सब कुछ नहीं करना, बस मुझे क्वेश्चन डालना है यहाँ पे। अब मैं वापस फर्स्ट क्वेश्चन पे जाता हूँ।
ये देखिए क्वेश्चन नंबर फोर मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है, क्योंकि वन टू थ्री तो मैंने उसमें बच्चे के, बच्चे का नाम, सेक्शन और क्लास पूछा था तो थ्री उसमें चले गए, फोर क्वेश्चन से स्टार्ट होता है। अब मेरे को यहाँ क्वेश्चन लिखना है, तो फिर मैं क्वेश्चन नहीं लिखूंगा, मैं क्या करूँगा, मेरा जो पेपर बना है वर्ड पे वहीं से जाके इसमें पेस्ट कर दूंगा। चलिए मैं वर्ड पे चलता हूँ, ये मेरा वर्ड का क्वेश्चन आ गया। अब यहाँ से मैं कोई सा भी क्वेश्चन उठा लेता हूँ आपको बताने के लिए। जैसे मैंने पहले ही क्वेश्चन उठाया, ये फर्स्ट क्वेश्चन है, इसको आप ऑप्शन सहित ले लीजिए, जो आपके चार ऑप्शन है उसके सहित आप इसको कॉपी कर लीजिए। मैंने यहाँ पे कॉपी किया, वापस गया मैं अपने क्वेश्चन पे, मतलब फॉर्म पे, और यहाँ क्वेश्चन की जगह पे इसको पेस्ट कर दिया। देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन भी आ गए आपके और क्वेश्चन भी आ गए। अब आपको यहाँ पे ऑप्शन के प्लेस पे वो ऑप्शन नहीं लिखना है जो दिया है, यानी कि आप यहाँ पे only A B C D ही लिखा रहने देंगे। अब आपको लगता है कि इसमें से फोर बी नंबर का ऑप्शन सही है, क्योंकि आपको आंसर भी तो देना है इसके अंदर, बी ऑप्शन सही है, तो आप ये बी के ऊपर जाएंगे और देखिए यहाँ पे आगे आएंगे तो एक टिक का, एक टिक का साइन बना हुआ है, इस टिक के साइन को आप क्लिक कर देंगे, इसका मतलब बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो गया। ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट। तो ये तो होगा आपका फर्स्ट सेक्शन, यानी चूज the correct. अब आप मान, मान लीजिए इसके बाद आपको नया सेक्शन लेना है, क्या करेंगे फिर से देखिए, फिर हम जाएंगे लास्ट वाले क्वेश्चन पे, हमने पूरे क्वेश्चन करते करते यहाँ तक आ गए। अब हम फिर से एड न्यू पे जाएंगे, फिर हम लास्ट पे जाएंगे यहाँ पर और ये सेक्शन जो है इसको फिर से क्लिक करेंगे। अब हो सकता है कि आपने सेकंड नंबर का जो सेक्शन है वो फिल इन the blanks दिया हो, तो हम लिख देते हैं फिल, ये मैंने फिल इन the blanks लिख दिया। अब फिर से मुझे वही काम करना है, वापस यहाँ जाऊँगा, चॉइस के ऊपर जाऊँगा, चॉइस के ऊपर जाके फिर से मेरे क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं। मैं फर्स्ट क्वेश्चन पहले बना लेता हूँ, ऑप्शन लिखा है यहाँ पे, ऑप्शन वन को मैं ए कर देता हूँ, ऑप्शन टू को मैं बी कर देता हूँ, ऑप्शन फिर एड ऑप्शन करके मैं सी कर देता हूँ, फिर से एड ऑप्शन करके मैं डी कर देता हूँ। मैंने चारों ऑप्शन बना लिए। इसके बाद मेरे को पॉइंट पे जाना है, पॉइंट पे क्या लिख दूंगा मैं, वन, इसको रिक्वायर्ड नहीं करना है, मल्टीपल आंसर भी नहीं करना है, यहीं तक इसको छोड़ देना। इस तरह से मैंने अब अगला सेक्शन शुरू हो गया। फिर से मुझे दस क्वेश्चन लेना, सपोज करिए आपके इधर हर सेक्शन में दस क्वेश्चन लेना हो तो बता रहा हूँ, हो सकता है आपको पाँच लेना तो आप फाइव क्वेश्चन कर सकते हो। फिर से मैं यहाँ पे जाऊँगा, ये कॉपी क्वेश्चन लिखा है और उसको टेन टाइम क्लिक कर दूंगा तो मुझे दस क्वेश्चन फिर से बन जाएंगे। तो ये मेरे दस क्वेश्चन आ जाएंगे यहाँ पे, ये टेन क्वेश्चन हो गए। फिर से मैं अब इसके फर्स्ट क्वेश्चन, इसके जो इस सेक्शन के फर्स्ट क्वेश्चन पे जाऊंगा, देखिए ये फिल इन the blanks है, इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है ये फर्स्ट क्वेश्चन पे चला गया। अब मुझे वापस यहाँ क्वेश्चन पे जाना है तो मैं फिर से मेरे बर्ड वाले उस पे जाऊंगा और यहाँ पे मैं अगला क्वेश्चन जो मेरा है फिल इन the blanks का, वो अगला क्वेश्चन मैं यहाँ से ले लूँगा। ये मेरा फिल इन the blanks है, यहाँ से मेरा फिल इन the blanks शुरू हुआ है, ये मेरा फर्स्ट क्वेश्चन था तो मैं यहाँ से फर्स्ट क्वेश्चन ले लूँगा और इसको कॉपी किया, कॉपी करके मैंने यहाँ पर इसको पेस्ट कर दिया।
ये मेरा पेस्ट हो गया। देखिए यहाँ पर भी पूरे फोर ऑप्शंस के साथ आपका क्वेश्चन आ गया। अब आपको लगता है कि इसका डी आंसर सही है तो आप डी पे जाइए, डी के सामने देखिए टिक, एक टिक मार्क है यहाँ पे, इसको आप क्लिक कर दीजिए। इसका मतलब डी वाला करेक्ट आंसर है। बच्चा अगर डी को क्लिक करेगा तो उसका आंसर, उसको वन मार्क्स मिल जाएंगे। डी के अलावा किसी को भी करेगा तो उसका आंसर, उसका जो उसको मार्क्स नहीं मिलेंगे। इस तरह से आप सारे सेक्शन बना सकते हो। अगर आपने एक साथ पूरे फोर्टी क्वेश्चन या ट्वेंटी क्वेश्चन का बनाए तो, तो भी कर सकते हो, सेक्शन नहीं बनाना तो भी कर सकते हो। सपोज करिए कि आपके स्कूल में सेक्शन वाइज नहीं है, डायरेक्ट आपके थर्टी फोर्टी क्वेश्चन जितने भी है एक साथ ले लिए, तो आपको सेक्शन बनाने की जरूरत नहीं। एड न्यू पे जाइए, चॉइस पे जाइए और डायरेक्ट आप पूरे फोर्टी क्वेश्चन या एक एक करके आप पूरे क्वेश्चन डाल सकते हो। ठीक है, ये तो हो गया आपका पेपर कैसे अपलोड करते हैं। अब मैं इसकी थोड़ी सी सेटिंग बताता हूँ। तो यहाँ पे देखिए थ्री डॉट बनी हुई है, इस थ्री डॉट के ऊपर जाएंगे और यहाँ लिखा है सेटिंग, इस सेटिंग के ऊपर चले गए। अब यहाँ पे लिखा option for quiz shows result automatically, यानी कि बच्चा पूरा कंप्लीट करे अपना पेपर, जैसे ही सबमिट करे उसको उसका पता चल जाए कि उसको कितने मार्क्स मिले हैं। ऐसा करना चाहते हैं तो इसको आप जैसे है वैसे ही रहने दीजिए, अदरवाइज आप इसको ऑफ भी कर सकते हो। ऑफ करने का फ़ायदा ये है कि आपको बच्चे, बच्चे को पता नहीं चलेगा कि उसका कौन सा आंसर सही है कौन सा आंसर गलत है। इससे क्या होगा कि आपका जब रिजल्ट होगा तो उस समय बच्चा उसका वेट करेगा रिजल्ट का कि मेरे इस दिन रिजल्ट है, तो उसका वो वेट करेगा, अदरवाइज उसको पहले से पता रहेगा कि उसके कितने मार्क्स आए हैं। ठीक है, इसलिए इसको आप ऑफ करके रखिए। Okay, next, who can fill out this form, कौन कौन इस फॉर्म को, वर्स फॉर्म को मतलब आपके पेपर को कौन कौन देख सकता है। तो यहाँ पे देखिए एनी वन can respond, कोई भी इसको देख सकता है। ठीक है, दूसरा है कि only people in my organisation can respond, इसको ही अक्सर करना चाहिए क्योंकि आपके स्कूल में जितने बच्चे हैं वही इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। फॉर्म मतलब इस question paper को सॉल्व कर सकते हैं, हर कोई सॉल्व नहीं कर सकता। अगर मान लीजिए हर कोई सॉल्व कर लेगा तो होगा क्या, आपके पास जो एंट्रीज आएगी बहुत सारी एंट्री आ जाएगी, आप परेशान हो जाओगे कि कौन सा मेरा स्टूडेंट है कौन सा दूसरा स्टूडेंट है। इसलिए आप only people my organisation can respond पे क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो आप एनी वन can respond पे भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। ठीक है, अब आप चाहते हैं कि उसका रिकॉर्ड, उसका कौन कौन सी चीज़ आपके पास आए जब वो क्लिक करें, तो एक तो रिकॉर्ड नेम यानी उसका नेम आपके पास आना चाहिए और उसका केवल एक ही रिस्पॉन्स यहाँ पे आपको मिलना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो थोड़ी देर बाद उसने फिर से क्वेश्चन ओपन किया, question paper ओपन किया और फिर डाल दिया, बाद में उसको पता चला यार ये तो मेरा आंसर गलत था, कहीं देख लिया होगा उसने, फिर से ओपन किया फिर डाल दिया, तो इतने सारी एंट्री हो जाएगी कि पता लग आपके पास स्टूडेंट तो है फोर्टी लेकिन एंट्रीज आ गई एट्टी, आप परेशान हो जाएंगे कौन सा वाले को करेक्ट मानूं। इसलिए यहाँ पे ओनली वन रिस्पॉन्स के ऊपर ही आप क्लिक करेंगे, यानी कि जैसा है वैसा रहने देंगे। इसके बाद नीचे आइए, थोड़ा सा नीचे चलते हैं, यहाँ पे लिखा है option for responses, accept responses, yes हमको उनके रिस्पॉन्सेज तो एक्सेप्ट करने ही है तो इसको टिक रहने देंगे। फिर स्टार्ट डेट और एंड डेट, ये बहुत ज़रूरी है, इसका ध्यान दीजिए। स्टार्ट डेट पे हमको पहले क्लिक करते हैं। अब आपका जो पेपर है वो किस दिन है ये देखना हमको। सपोज करिए आपका पेपर जो है वो जुलाई की ट्वेल्व को है, यानी बारह जुलाई को आपका पेपर है, तो आप इसको क्लिक करेंगे, यहाँ पे आ, आप पेपर आ गया आपका, सॉरी देखिए यहाँ पे आपको ट्वेल्व जुलाई पे ढूंढना है, ये आपकी ट्वेल्व जुलाई हो गई, इसको मैंने क्लिक कर दिया, ट्वेल्व जुलाई हो गई। अब ट्वेल्व जुलाई को कब है यानी टाइम क्या है, तो आप फिर टाइम पे जाएंगे, ये टाइम है इधर। अब आपका पेपर मान लीजिए कि सुबह आठ बजे से शुरू होता है, तो हम सुबह आठ बजे के पेपर को चलते हैं। ये आ गया यहाँ पे एट ओ क्लॉक, तो सुबह एट, एट ओ क्लॉक को आपका पेपर शुरू होता है, तो हमने एट कर दिया। जो भी टाइम आपका शुरू हो, जो भी आपका टाइम हो, आप उस दिन का उस टाइम यहाँ पे डाल सकते हो। अब चलते हैं हम एंड डेट पे कि आपका पेपर कितने देर तक या कितने दिनों तक बच्चे के पास रह सकता है, बच्चा देख सकता है। तो हमें कोई चार पाँच दिन के लिए तो देना नहीं है, उसी दिन के लिए देना है। तो आप जो एंड डेट है वो भी सेम रखिए, जो डेट आपने स्टार्ट डेट की रखी, लेकिन टाइम यहाँ पर जरूर चेंज करना है। अब आपको ये देखना है कि आपका पेपर कितने मिनट का है, कितनी और का है, ये आपको देखना है। सपोज करिए कि आपका जो पेपर है वो 90 मिनट का है, वन एंड हाफ आवर का जितने का भी है। सपोज करिए कि आपका जो पेपर है वन एंड हाफ आवर का है, यानी 90 मिनट का है। तो हम क्या करेंगे, एट है तो हमको कहाँ तक जाना है, नाइन थर्टी तक जाना है। तो हम यहाँ जाएंगे और नाइन थर्टी जहाँ पर भी होगा उसको क्लिक कर देंगे। ये आ गया हमारे पास नाइन थर्टी, इसको हमने क्लिक कर दिया। इसका मतलब हमने अपना जो पेपर है वो डेढ़ घंटे के लिए दिया है बच्चों को। डेढ़ घंटे के बाद अगर कोई उसको अपेयर करेगा तो उसको वो पेपर ओपन ही नहीं होगा। ऐसा ही आपको करना चाहिए, अदरवाइज़ क्या होता है बच्चा कभी भी ओपन करेगा कभी भी दे देगा। इसलिए एक पर्टिकुलर टाइम होना चाहिए कि कब से कब तक वो बच्चा उस पेपर को दे सकता है। ओके, इस तरीके से आपने क्या करा कि टाइम, एंड डेट और स्टार्ट डेट दोनों, एंड डेट और स्टार्ट डेट आपने दे दिया है, ठीक है। इसके बाद ये शो रिस्पॉन्स बार और कस्टमाइज, इसको कोई ज़रूरत नहीं है आपको किसी तरीके से छेड़ने की। इसके नीचे जितने भी ऑप्शन है उसको आप एज it is रहने दीजिए, इसको कोई भी कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से आपने अपनी सेटिंग कर ली है। ओके, अब हम चलते हैं दूसरी जगह। अब ये आता है शेयर, क्योंकि हमको पेपर शेयर करना है बच्चों को, तो अब शेयर ऑप्शन पे चलते हैं। यहाँ पे लिखा है कॉपी, लिखा है कॉपी, इसको हम कॉपी कर लेंगे। ये हमने कॉपी कर लिया, कॉपी कर लिया। अब ये कॉपी किया हुआ आप अपने बच्चों को व्हाट्सएप के थ्रू भेज सकते हैं, या किसी भी जिस तरह से भी आप भेजना है व्हाट्सएप के थ्रू भेज सकते हैं, या फिर मेल के थ्रू भेज सकते हैं, जैसे भी आपको भेजना है वहाँ से भेज सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप बच्चों को ये वाला जो फॉर्म है, यानी ये वाला जो पेपर है, वो बच्चों तक पहुंचा सकते हैं। बच्चे जैसे जैसे क्लिक करेंगे, टिक करेंगे और जब सबमिट करेंगे तो वो रिस्पॉन्सेज आपके पास आ जाएंगे। देख रिस्पॉन्सेस कैसे जाएंगे वो बता देता हूँ आपको। जैसे ये तो question paper है आपका पूरा, और इसके जस्ट बगल में लिखा है रिस्पॉन्सेस। अभी रिस्पॉन्सेस जीरो है क्योंकि अभी कोई बच्चे ने दिया तो है नहीं, लेकिन जैसे यहाँ क्लिक करोगे तो यहाँ पे जीरो जीरो की जगह यहाँ पे बच्चों के नाम आ जाएंगे और नंबर ऑफ स्टूडेंट कितनों ने अभी तक सबमिट कर दिया है वो सारा यहाँ पे आपको दिखने लगेगा, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि इस पूरे जो आप बच्चे के कितने नंबर है, कौन से बच्चे के कितने नंबर है, किसने कौन सा क्वेश्चन किया है, ये सब जानना चाहते हैं कि एक्सेल फॉर्म में, तो ये देखिए यहाँ लिखा ओपन इन एक्सेल, इसको आप क्लिक करेंगे तो एक एक्सेल फाइल आपकी तैयार हो जाएगी और वो सारे बच्चों के नाम आपके सामने होंगे और आप एक्सेल फाइल से भी उन सारे बच्चों के नाम देख सकते हो, उनको कितने मार्क्स आए ये भी पता कर सकते हो।
क्लियर? तो इस तरीके से आप अपना पेपर बना सकते हो, बच्चों के तक भेज सकते हो। अब मान लीजिए आप, आपको ये लग रहा है कि यार यहाँ से मैंने शेयर किया हुआ जो चीज़ है वो चीज़ मैं बच्चों को कैसे भेजूंगा, ये तो कंप्यूटर में किया है, अब बच्चों को मैं कैसे भेजूंगी। तो ये वाला काम आप जो है वो अपने मोबाइल पे कर लीजिए। मैं बताता हूँ मोबाइल पे कैसे करते हैं, ठीक है। तो देखिए इस समय मैंने वही फॉर्म अपने मोबाइल पे ओपन कर लिया है। अब मैं यहाँ पे देखो शेयर ऑप्शन जो है, मैं शेयर ऑप्शन पे जाऊँगा, इसको मैंने शेयर ऑप्शन को क्लिक किया। इसके बाद कॉपी जो आ रहा है इस कॉपी को मैंने क्लिक किया, देखिए यहाँ पे कॉपी हो चुका है। अब मैं यहाँ से बाहर निकलूँगा, मैं व्हाट्सएप ओपन करूँगा अपना। व्हाट्सएप ओपन करने के बाद किसी भी बच्चे को अगर मेरे को भेजना है तो मैं यहाँ से भेज सकता हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने इसको लॉन्ग प्रेस किया, ये मैंने पेस्ट किया, ये देखिए इस तरह से ये वाला पेपर जो है अब बच्चों को जा चुका है। इस प्रकार से आप अपने सारे पेपर इसी टाइप से सेंड कर सकते हो। आशा करता हूँ कि आपको ये पूरा वीडियो समझ में आया होगा और इस वीडियो की मदद से आप अपना काम बहुत आसानी से कर सकते हो। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नए विषय के साथ, तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।